जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप लोग हमारी प्राइम Team हासिल करना चाहते हैं जो कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलती है, है ना। ये देख ही रहे हो दोस्तों हमारी प्राइम Team की परफॉर्मेंस, ये भी हेड टू हेड, ये भी हेड टू हेड, ये भी हेड टू हेड, है ना। यदि आप हमारी प्राइम Team पाना चाहते हैं जो कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है दोस्तों, मैं फिर बता रहा हूँ, मेरे नाम से कोई भी बंदा अगर आपसे किसी भी तरीके से दोस्तों पैसे मांगता है तो उसे ब्लॉक करिए। क्यों? क्योंकि Udcra का Telegram channel, YouTube channel, Instagram channel सभी प्लेटफॉर्म फ्री है, जहां पे आपको जो भी डाटा दिया जाता है वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। तो दोस्तों मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में जाके मोर पे क्लिक करना, यहाँ पे आपको मिल जाएगा दोस्तों। यहाँ पे आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा। एक बात और ध्यान रखना दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट, जो इंपॉर्टेंट बात है केवल आपको वही बताई जा रही है। जब आप सब्सक्राइब करते हैं ना, तो सब्सक्राइब के बाद जब तक आप बेल आइकन पे जाके ऑल पे क्लिक नहीं करेंगे आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं आएगी। ध्यान रखें, किसी भी चैनल को अगर आपको सब्सक्राइब करना है तो सब्सक्राइब के बाद बेल आइकन पे जाके नोटिफिकेशन बेल पे ऑल पे क्लिक ज़रूर करिए। दोस्तों वैसे तो मुझे कुछ प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारे कमेंट्स ही सब कुछ प्रूफ कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये बंदा थर्टी थाउजेंड जीत गया, उम्मीद लगी जी एल की। सर आपकी Team से पच्चीस हज़ार जीत गया भाई, आप श्रीलंका प्राइम Team में रैंक वन चल रहा है, क्या बात है। मैं आज पाँच के जीत ओ पाँच हज़ार जीत गए, जितने भी लगाए जितने। आ, ये कोई बंदा एक करोड़ जीत गया, कोई बात नहीं, मुझे लगता है थोड़ा बहुत इसने चेंज किया होगा क्योंकि मैं तो जीता नहीं ना, तो ये जीता, इसने कोई ना कोई चेंज किए होंगे। आपके प्रेडिक्शंस ऊपर से भी ऊपर, क्या बात है। बी बी एल में आठ में से अच्छा सॉरी अस्सी में से साठ कॉन्टेस्ट जीत गया, मतलब लगभग थर्टी टू थाउजेंड ये जीत गया, क्या बात है। जितने भी है दोस्तों, जितने भी, ये सत्रह हज़ार जीत रहा कोई बंदा, कम बैक, ये कोई बंदा अच्छा अच्छा चौबीस लाख या दो करोड़ चालीस लाख, चलो जितने भी जीरो है, सत्ताईस हज़ार चल रहे हैं, क्या बात है। उसमें मेरी सिंगल Team थी, मैं फिर बता दूँ, एक Team नहीं थी, सॉरी कोई दस बारह Team नहीं, एक Team थी। ये कोई बंदा पचपन पचवंजा हज़ार नौ सौ, क्या बात है, इसके नौ सौ नौ पॉइंट, क्या बात है। तो दोस्तों आप देख रहे हो हमारी Team कितनी कहर है, है ना। ये Team आपको मिलती है हमारी टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम आपके लिए बहुत ज़रूरी है दोस्तों, चाहे आप फुटबॉल के फ़ैन हो चाहे आप क्रिकेट के फ़ैन हो, आप जानते हो मैंने फुटबॉल का सबसे बड़ा एक्सपर्ट हायर किया हुआ है ना। अब दोस्तों एक सेकंड लूँगा आपका, बैट बॉल पे खेलने का पहले पहले आप मेरी विनिंग देख लीजिए बैट बॉल पे। आ, ये देखिए दोस्तों, ये मेरी विनिंग है, सब कुछ विनिंग में है दोस्तों, डिपॉजिट कुछ नहीं है, सब कुछ विनिंग में है, है ना। अब देखिए दोस्तों बैट बॉल पे खेलने का फ़ायदा, मैं लास्ट टू डेज से खेल रहा हूँ। ये मैंने हेड टू हेड खेला, ये भी जीता, ये भी जीता। कोई पिछला देखें ज़रा, भारत का फर्स्ट इनिंग्स का, ये भी जीता, ये भी जीता, ये भी जीता। Head to head bat ball पे खेलने का फ़ायदा ही अलग है, है ना। हालांकि मैं तो दूसरे भी खेलता हूँ, यहाँ पे सबसे बड़ी ग्रैंड लीग में भी मेरा रैंक देख लिया, एक दो Team ही लगाई थी, कितना अच्छा रैंक आया है ना। तो चलिए दोस्तों अब आप लोग वीडियो एंजॉय कीजिए, टेलीग्राम ज़रूर ज्वाइन कर लेना और लाइक ज़रूर कर देना। अब आप वीडियो एंजॉय करिए।
जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों अब हम बात करेंगे ई एफ एल कप के अगले मैच की, जो कि खेला जाएगा मैनचेस्टर यूनाइटेड और चार्ल्टन एथलेटिक के बीच में। दोस्तों ये एक नॉकआउट मैच है, ये एक क्वार्टर फाइनल मैच है। तो जो मैच जीतेगा वो आगे के लिए क्वालिफाई कर जाएगा सेमीफाइनल के लिए, और जो हारेगा वो बाहर हो जाएगा। टीम्स की बात करें तो मैनचेस्टर यूनाइटेड सब जानते हैं, one of the biggest clubs in Europe, तो ऑब्वियसली ये यही फेवरेट होने वाले हैं। लेकिन चार्ल्टन एथलेटिक को भी आप हल्के में मत लीजिएगा, ये लीग वन में बहुत अच्छा कर रहे हैं। और अभी इन्होंने एक मैच खेला था अगेंस्ट ब्राइटन होव ऑल्बियन, जो कि प्रीमियर लीग का ही क्लब है, उसके खिलाफ इन्होंने ज़ीरो ज़ीरो ड्रॉ कराया। तो इनका डिफेंस काफ़ी अच्छा है, अटैकिंग प्लेयर्स भी एक दो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं इनके पास। तो हम सब उन सब प्लेयर्स पर नज़र डालेंगे एक बार। तो आइए लाइनअप्स देख लेते हैं। तो मैनचेस्टर यूनाइटेड की बात की जाए, ये गेम मैनचेस्टर यूनाइटेड के होम पे खेला जाएगा, तो थोड़ा सा और भी ज़्यादा मैनचेस्टर यूनाइटेड के फेवर में चला जाता है ये मैच, क्योंकि क्राउड सपोर्ट भी मिलेगा। और लेकिन चार्ल्टन एथलेटिक के लिए ये एक इवेंट होगा बहुत बड़ा उनके क्लब की हिस्ट्री में, क्योंकि थिएटर ऑफ ड्रीम्स में खेलना, ओल्ड ट्रैफर्ड में खेलना, जो कि मैनचेस्टर यूनाइटेड का होम ग्राउंड है, हर एक प्लेयर का सपना होता है। और क्योंकि ये प्लेयर्स छोटी लीग से आते हैं तो इनके सपने बहुत बड़े होते हैं, तो इनके लिए ड्रीम होता है यहाँ पे खेलना, तो इसीलिए उसको थिएटर ऑफ ड्रीम्स भी कहा जाता है। तो मैनचेस्टर यूनाइटेड से हम सात प्लेयर्स लेंगे because ये Team फेवरेट्स है। तो आज आइए सेलेक्ट कर लेते हैं कौन से कौन से प्लेयर्स हमारी Team में रहेंगे। तो स्ट्राइकिंग सेक्शन में आपको लाइनअप्स में दिख रहे हैं कि एंथोनी मार्शल स्टार्ट कर रहे हैं और गार्नेचो। तो मैं इन दोनों को ही Team में लूँगा। वैसे तो एंथोनी मार्शल अच्छी फॉर्म में नहीं है, लास्ट पाँच मैच में सिर्फ एक ही गोल मार पाए हैं, वो भी बहुत लकी गोल था, कीपर की मिस्टेक थी उसमें। तो इतना फॉर्म तो इनका अच्छा नहीं है, बट क्योंकि आज Team सामने इतनी स्ट्रांग नहीं है तो हमें मार्शल को लेना होगा। और वैसे भी ये फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर हैं, तो इनको हम ड्रॉप नहीं कर सकते। वहीं गार्नेचो की बात की जाए तो गार्नेचो बढ़िया फॉर्म में चल रहे हैं। इन्होंने अभी बोर्नमाउथ के खिलाफ एक असिस्ट भी किया, और वैसे भी ये बहुत ही टैलेंटेड यंगस्टर है, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया है इसने अभी तक, जितने भी इसे स्टार्ट्स मिले हैं, ज़्यादा स्टार्ट्स नहीं मिले हैं ऐसे। प्रीमियर लीग में भी ये गोल और असिस्ट कर चुका है, तो मैं इसको बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करूँगा। अब आ जाते हैं मिडफील्ड में। मिडफील्ड में देखा जाए तो जो लाइनअप्स में हमें दिखा रहा है, पॉसिबल लाइनअप्स में वो दिखा रहा है कि एरिक्सन स्टार्ट करेंगे। तो अगर एरिक्सन स्टार्ट करते हैं तो हंड्रेड परसेंट मेरी Team में रहेंगे। ये भी गज़ब की फॉर्म में चल रहे हैं, ऑलमोस्ट हर मैच में इनका असिस्ट आ रहा है या गोल कर रहे हैं, तो इनको ड्रॉप करना बहुत ही ज़्यादा रिस्की होगा और बेवकूफ़ी भी होगा मेरे हिसाब से, क्योंकि कॉर्नर्स भी लेंगे, फ्री किक्स भी लेंगे और डिफेंसिव पॉइंट्स भी देकर जाते हैं। और ब्रूनो की गैरहाज़िरी में खासकर ये और भी इम्पोर्टेंट हो जाते हैं।
आइए नेक्स्ट देखते हैं, आपको देखेंगे राइट विंग पे एलांगा। एलांगा की बात की जाए, एक तो इन्हें ज़्यादा गेम टाइम नहीं मिल रहा है, दूसरा इन्हें जो मैचेस मिले हैं स्टार्ट करने के लिए उसमें भी ये कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए हैं। और क्योंकि आज चार्ल्टन एथलेटिक है सामने और वो फुल डिफेंस पे जाएंगे आज के मैच में, तो एलंगा को चांसेस कम मिलेंगे और हो सकता है इन्हें पचपन साठ मिनट पे सब्सटीट्यूट भी कर दिया जाए। तो मैं ये ऑप्शन आप पे छोड़ूंगा कि आपको एलांगा को लेना है या फ्रेड को लेना है। फ्रेड आपको पासिंग के पॉइंट्स देंगे, टैकल इंटरसेप्शन के पॉइंट्स देंगे और ये out of the box goal भी मार सकते हैं। ये शूट्स लेते हैं, लॉन्ग डिस्टेंस शॉट से ट्राई करते रहते हैं मैच में, तो इनका गोल आ सकता है और असिस्ट आने का भी चांस इनका रहता है। इन्हें भी ज़्यादा स्टार्ट्स नहीं मिले हैं, बट जितने स्टार्ट्स इन्हें मिले हैं उसमें इन्होंने चांसेस भी क्रिएट किए हैं, पासेस अच्छे खासे किए हैं और टैकल इंटरसेप्शन भी किए हैं। इसलिए मैं फ्रेड को ले रहा हूँ। आप चाहें तो इलांगा को ले सकते हैं अगर आपको लगता है वो गोल मारेगा, क्योंकि अगर वो गोल या असिस्ट नहीं करेगा तो उसके कुछ भी पॉइंट्स नहीं आने वाले, तो इसलिए मैं उसको ड्रॉप कर रहा हूँ। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं मैकटोमिने, इनको मैं अभी ड्रॉप ही करूँगा क्योंकि इनके भी मिनट्स अश्योर्ड नहीं है। हो सकता है कि अगर ज़्यादा कोई स्कोर ना पड़े पहले हाफ में तो दूसरे हाफ में कैसेमीरो को लाया जाए इनकी जगह, या फिर ब्रूनो को लाया जाए, तो इनको मैं ड्रॉप करके चलूँगा। डिफेंस में आते हैं। डिफेंस में आपको लेफ्ट बैक पे देखेंगे टायरल मलासिया। अगर ये स्टार्ट करते हैं तो ये हंड्रेड परसेंट मेरी Team में रहेंगे। इनके परफॉर्मेंसेस अच्छे आए हैं, भले ही इन्होंने उतने ज़्यादा असिस्ट में या चांस क्रिएशन में हेल्प नहीं किया है, बट इनका परफॉर्मेंस ग्राउंड पे अच्छा रहा है, तो इनको मैं हंड्रेड परसेंट अपनी Team पे लूँगा। दोस्तों मेरा थोड़ा गला ख़राब है, इसलिए मुझे थोड़ा बोलने में प्रॉब्लम हो रही है, मुझे बार बार वीडियो पॉज करना पड़ रहा है, तो सॉरी उसके लिए। नेक्स्ट दोस्तों आपको देखेंगे हैरी मैगवायर। अगर हैरी मैगवायर स्टार्ट करते हैं तो मैं इनको हंड्रेड परसेंट अपनी Team में लूँगा, क्योंकि ये बढ़िया टैकल इंटरसेप्शन और पासेस के पॉइंट देके जाते हैं और हेडर से हमेशा ये एक थ्रेट है, हेडर से ये गोल बहुत मारते हैं, तो इनको मैं बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करूँगा। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं लिंडेलॉफ। लिंडेलॉफ को मैं नहीं लूँगा, इनके मिनट श्योर नहीं रहते हैं, इन्हें हाफ टाइम पे भी सब्सटीट्यूट किया जा सकता है, इन्हें अराउंड पचास साठ मिनट पे भी सब्सटीट्यूट किया जा सकता है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं वैन बिसाका। वैन बिसाका को मैं हंड्रेड परसेंट अपनी Team में लूँगा क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, ठीक है, तो इनको मैं हंड्रेड परसेंट अपनी Team में लूँगा। ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं और सिलेक्शन परसेंटेज भी आप इनका देख सकते हैं कितना हाई है, तो वैन बिसाका को भी मैं हंड्रेड परसेंट लेके चलूँगा और सिलेक्शन परसेंटेज भी आप देख सकते हैं इनका काफ़ी हाई है। तो जो सात प्लेयर मैनचेस्टर यूनाइटेड से मैं अपनी Team में ले रहा हूँ वो ये होंगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं चार्ल्टन एथलेटिक की।
फिल्टर लगा लेते हैं। गोलकीपर मैं चार्ल्टन एथलेटिक का ही लूँगा। अब गिलेवरे स्टार्ट करते हैं या मेनार्ड स्टार्ट करते हैं ये देख लेंगे। लास्ट मैच में मैं गिलेवरे ने स्टार्ट किया था तो मैं इनको पिक कर रहा हूँ। फिर आते हैं स्ट्राइकिंग सेक्शन में। स्ट्राइकिंग सेक्शन में मैंने दो ऑप्शन हैं आपके पास, स्टॉकली और ब्लैकेट टेलर। इन दोनों का रिकॉर्ड मैंने स्टडी किया लेकिन मुझे कुछ खास लगा नहीं। ये लोअर लीग्स की Team के खिलाफ भी अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, तो यूनाइटेड के खिलाफ तो कम ही चांस है कि अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। मेनली इनका ध्यान आज के मैच में डिफेंस पे ही ज़्यादा होगा, तो हमें मैक्सिमम डिफेंसिव प्लेयर्स लेने हैं क्योंकि वही हमें मैक्सिमम पॉइंट्स देकर जाएंगे। मिडफील्ड में आते हैं तो डॉब्सन आपको दिखेंगे। ये प्लेयर मुझे अच्छा लगा, इसने ब्राइटन हो वॉल्बियन के खिलाफ भी अच्छे खासे टैकल इंटरसेप्शन के पॉइंट्स दिए थे और पासेस भी अच्छे खासे करता है, तो मैं इसको हंड्रेड परसेंट अपनी Team में लूँगा। दूसरे जिस प्लेयर को मैं लूँगा वो है रक्सकी। इनको मैं लूँगा because इनको प्रीमियर लीग में खेलने का भी एक्सपीरियंस है, क्रिस्टल पैलेस से ही प्रीमियर लीग में खेल चुके हैं और इंटरसेप्शंस अच्छे करते हैं, ये चांसेस क्रिएट करते हैं, तो कुछ भी अगर गोल का चांस होगा तो वो यही बनाएंगे, तो इनको मैं पिक करके चलूँगा अपनी Team में। नेक्स्ट आते हैं डिफेंस में। डिफेंस की बात की जाए तो यहाँ पे आपको दिखेंगे सेसियों, इनको मैं हंड्रेड परसेंट लूँगा। आप सिलेक्शन परसेंटेज भी देख सकते हैं, इनका काफ़ी हाई है। आप कह सकते हैं कि डिफेंस में मोस्ट इन्फ्लुएंशियल प्लेयर, अटैक में भी हेल्प करेंगे, चांसेस भी क्रिएट करते हैं, टैकल इंटरसेप्शन इनका अच्छा आ सकता है, पासेस भी इनके हाई रहते हैं। दूसरा एक ऑप्शन आपके पास क्लेयर का भी है, ये भी काफ़ी कह सकते हैं इन्फ्लुएंशियल प्लेयर है, इनके पासेस बहुत रहते हैं मैच के अंदर और टैकल इंटरसेप्शन कम करते हैं, बट इनका अटैकिंग थ्रेट ज़्यादा रहता है। लेकिन मैं सेसियन के लिए जा रहा हूँ क्योंकि इनका सिलेक्शन परसेंटेज भी बहुत हाई है। तो जो ग्यारह प्लेयर मेरी Team में रहेंगे वो ये होंगे। और कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात की जाए तो कैप्टन मेरे होंगे एंथोनी मार्शियल। भले ही इनका फ़ोन फॉर्म ख़राब है और इन्होंने ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं किया है, लेकिन मुझे लगता है आज ये ही इकलौती थ्रेट है मैनचेस्टर यूनाइटेड की तरफ से और इनको गोल मारना चाहिए। अगर आप चाहें, थोड़ा रिस्क लेना चाहते हैं तो आप गार्नाचो को भी अपना कैप्टन बना सकते हैं, बट उनके साथ थोड़ा सा रिस्क हो जाएगा क्योंकि हो सकता है उन्हें साठ पैंसठ मिनट पे सब्स्टिट्यूट कर दिया जाए अगर कोई गोल या असिस्ट नहीं कर पाते हैं तो। प्लेयर बहुत अच्छा है, बहुत टैलेंटेड है और बहुत उम्मीदें हैं इससे मैनचेस्टर यूनाइटेड को, तो इनको आप कैप्टन बनाएंगे भी तो कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। मैं मार्शल को बना रहा हूँ और मैं वाइस कैप्टन सेफ जा रहा हूँ, एरिक्सन को बना रहा हूँ। ठीक है, आप गार्नाचो को भी बना सकते हैं, लेकिन क्योंकि मैंने चार्ल्टन एथलेटिक का जो मैच देखा बी एच ए के खिलाफ, उसमें मैंने ये देखा कि इन्होंने डिफेंसिवली काफ़ी अच्छा वर्क किया था, और ऐसा भी नहीं था कि बी एच ए के कोई छोटे प्लेयर्स उस दिन मैच में खेले हों, उनके काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स जो कि प्रीमियर लीग में खेलते हैं वो सब खेले थे, फिर भी वो लोग गोल नहीं मार पाए। तो that means defensively इन्होंने अच्छा काम किया। फिर भी मुझे लगता है यूनाइटेड को दो गोल तो मारने ही चाहिए, अपने घर पे खेल रहे हैं तो उसका एडवांटेज उनके पास होगा। तो आप एरिक्सन या गार्नेचो किसी को भी बना सकते हैं। बाकी लाइनअप्स आने के बाद देखते हैं क्या सिचुएशन रहती है, क्या लाइनअप्स रहती हैं, उसके अकॉर्डिंग हम चेंजेस करेंगे। तो जो भी चेंजेस होंगे दोस्तों वो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे अपडेट कर दूंगा उसके बारे में, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज़रूर जुड़ जाएं। उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसके थ्रू आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद।